प्यारे बच्चों, शुरू करते हैं आपके साथ आज का खेल जिसका नाम है 10 का दम। आज का हमारा टॉपिक है Current Electricity, एक प्रैक्टिस यूनिट, और जिसमें तरीका ऐसा स्मार्ट डेवलप करना है कि क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते अगर लैंग्वेज का है तो लास्ट वर्ड तक पहुंचे, आंसर निकल जाए और एक बार में सही आंसर निकले। और फिर अगर कोई डायग्राम का है तो डायग्राम पे क्वेश्चन खत्म कर दें। तो बस कोई स्मार्ट तरीका ऐसा रखना है, कोई ट्रिक ऐसी लानी है कि वहाँ टाइम भी सेव करना है और वहाँ पर हमको स्पेस भी सेव करना है। पहले ज़रा देखें इसका इतिहास क्या कहता है, कितने क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहे हैं। 2021 में आए थे इसके 4 क्वेश्चन, 2022 में से आए 4 क्वेश्चन और 2023 में इससे 5 क्वेश्चन। नो डाउट 2024 में आप समझ गए होंगे मिनिमम 4 या मैक्सिमम 5 क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहे हैं। इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। Part-1 में क्या लेते हैं जरा देखिए, हल्का सा ग्लांस रिविजन करिए। ये जो मेरा खजाना है, नोट्स है, मान के चलो इससे आप कोई सा भी क्वेश्चन कर सकते हो, इससे आपको पूरा रजिस्टर पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसको हम लेके चलेंगे और इससे हम कोई सा भी क्वेश्चन कर लेंगे तो पूरा कॉन्फिडेंस आ जाएगा, राइट। देखते पिक्चर देख रही होगी, याद आ रही होगी सब, जो आपके एक तो शॉर्ट नोट्स बन जाते हैं। करंट कंडक्शन जो आपको मालूम I is equal to N A V D, इसके अंदर कुछ चलता है पैरामीटर, ये आप जानते हैं, ये आप जानते हैं, कभी भी कोई क्वेश्चन दिया सॉल्व कर सकते हैं। करंट डेंसिटी हमेशा एक वेक्टर है, जबकि करंट क्या स्केलर है। वैसे करंट को अपन कोई टेंसर भी कहते हैं। अभी इतनी सी बात, जो अंदर चल रहे पैरामीटर्स वो अंदर है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, करंट डेंसिटी है, मटेरियल का जो कहती है नेचर है, रेजिस्टिविटी है, जो सब कुछ अंदर है, क्योंकि आप सब वर्ड जानते हो। लेकिन आपका एक तैयार हुआ I is equal to N A V D. N A V D का मतलब अब यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन के हिसाब से, फ्री इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के हिसाब से कंडक्टर में करंट कंडक्शन है, धारा चालन है। अगर पॉजिटिव आयन हो तो उससे भी होगी, अगर नेगेटिव आयन हो उससे भी होगी। मान लो क्वेश्चन बना दिया जाए कि इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन से भी है, पॉजिटिव आयन से भी है और नेगेटिव आयन से भी है, तो आपको मालूम है इलेक्ट्रॉन हमेशा चलेंगे किधर, हमेशा चलेंगे लो टू हाई, इसका मतलब कैथोड से एनोड की ओर, नेगेटिव आयन भी कैथोड से एनोड की ओर, तो करंट इसके ऑपोजिट हो जाएगी, एनोड से कैथोड की ओर। और आपको मालूम है पॉजिटिव आयन चलेंगे हमेशा एनोड से किधर की ओर, कैथोड की ओर, हाई से लो की ओर। तो सबकी करंट क्या हो गई, एक डायरेक्शन की, तो कुल करंट क्या हो गई, करंट हर के कारण जो उसको सम कर दीजिए, I due to positive ion plus I due to negative ion plus I due to electron, that to total current. और उसमें फिर आप N is equal to V D के हिसाब से किसका चार्ज क्या है, किसकी ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या है, अगर एक ही यहाँ पर आपके पास क्रॉस सेक्शन ए सेम हो जाएगा, एन आपको दिया जाए अलग अलग तो आप कर सकते हैं। अभी आगे देखेंगे, तैयार हुआ। यहाँ पर एक खास बात आती है, अंदर एक पैरामीटर जो मैंने आपसे बोला इलेक्ट्रिक फील्ड और जे, इनका relation J is equal to sigma E, ये भी एक वेक्टर, ये भी वेक्टर। तो आप देखना जहां कोई रिलेशन आ जाए उसमें डायरेक्शन किसकी किसमें क्या होती है। यहाँ सिग्मा कंडक्टिविटी है जो कि मेटेरियल के हिसाब से कांस्टेंट है, इसका ऑर्डर जो भी होता है अपने पास ड्रिफ्ट वेलोसिटी का टेन के minus four metre per second. Now अपने लिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज, जो V D is equal to mu E और J is equal to I upon A, अगर सिग्मा कांस्टेंट तो E is proportional to J। ऐसे यहाँ पे म्यू, म्यू डिपेंड करता है टेम्परेचर पर, लेकिन टेम्परेचर कांस्टेंट तो म्यू मोबिलिटी कांस्टेंट, तो V is proportional to E। और जब हम तैयार करते हैं तो इसके अंदर हम कोई सा भी क्वेश्चन बनाएँ तो इससे आप आराम से कर सकते हैं। सपोज मैं आपसे कह दूं एक आपके पास non uniform cross section conductor है, उसके लिए हमने बाहर से वोल्टेज अप्लाई कर दिया तो करंट आ गई। अब अगर वो यूनिफॉर्म ना होकर नॉन यूनिफॉर्म है तो हम उसके टुकड़े मान लें, लेकिन जितने भी टुकड़े हैं वो आपस में सीरीज में हैं और सीरीज में हमेशा करंट क्या होती है, सेम। जो आप जानते हो रेजिस्टेंस अगर सीरीज में हो तो सब में करंट क्या होगी, सेम होगी। इसलिए अपने आप सीधे बोल देंगे वहां पे करंट तो क्या होगा, कांस्टेंट। अब करंट कांस्टेंट है तो जहां ए कम होगा वहां पे जे क्या होगा, बोलो, ए कम जे ज्यादा, जहां जे अधिक वहां ई अधिक, जहां ई अधिक वहां पे वी डी अधिक। तो कितना सीधा है, ए कम जे अधिक ई अधिक वी डी अधिक। आप आराम से इसे क्वेश्चन कर सकते हो। कभी क्वेश्चन आपके ए बी सी डी वाले हो तो उनको आराम से जल्दी से चेक कर सकते हो। चलिए हल्का सा बाहर आते हैं, ये अंदर चल रहा था, बाहर आ गए तो आपके पास तैयार हो गया रेजिस्टेंस कंसेप्ट और आपका है Ohm's law. V is equal to I R, कभी ओम्स लॉ नहीं है, V is proportional to R Ohm's law है। ये बाहर है इसलिए इसको मैक्रो फॉर्म, और अंदर चलता है J is proportional to E, ये कहलाता है इसका माइक्रो फॉर्म ओम्स लॉ। कभी आ जाए माइक्रो फॉर्म ओम्स लॉ क्या होता है, तो सीधे J is equal to sigma E ना बोल के J is proportional to E, और यहां पर बाहर बोले तो V is proportional to I। अब आ जाता है रेजिस्टेंस जो आर है वो किस किस पर डिपेंड करता है, तो आपको मालूम है दो ज्योमेट्रिकल पैरामीटर्स और एक टेम्परेचर। हम शुरू में मान ले टेम्परेचर कांस्टेंट है तो क्या क्या बता सकती है, जो मटेरियल उसका मास कितना है, उसका जो भी सिलेंड्रिकल नेचर उसका एरिया कितना है, उसकी रेडियस कितनी है, उसकी लेंथ कितनी है। तो आराम से इनको कंपेयर करके क्वेश्चन बना सकते हो। रेजिस्टिविटी और जो मटेरियल है डेंसिटी दो क्या हो गए कांस्टेंट। तो अगर आर को लिखना चाहूँ या आगे हमारे काम आएंगे, सबसे पहले R is equal to rho L upon A, rho मतलब रेजिस्टिविटी या इसको अपन कहते हैं स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, जो किसी ज्योमेट्रिकल पैरामीटर डिपेंड नहीं करता। रेजिस्टेंस डिपेंड करता है लेकिन स्पेसिफिक रेजिस्टेंस या रेजिस्टिविटी डिपेंड नहीं करता कोई भी ज्योमेट्रिकल पैरामीटर्स पर, केवल डिपेंड करता है नेचर पर और टेम्परेचर पर। अभी हम टेम्परेचर कांस्टेंट मान रहे हैं और for a given nature, nature भी क्या हो गया कांस्टेंट, तो रो क्या हो गया कांस्टेंट। अब इस mass is equal to volume into density, यहां पे रो ध्यान रखना डेंसिटी नहीं रेजिस्टिविटी है, और डी क्या डेंसिटी है। अब मैं जब चाहूं यहां से ए को लिख सकता हूं एम अपॉन एल डी, ऊपर एल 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 स्क्वायर हो जाएगा। अब अगर आपका क्वेश्चन दिया जाए गिवन मटेरियल रो डी क्या हो गया कांस्टेंट, तो R is proportional to L by A, proportional to L upon R square क्योंकि पाई फैक्टर है, proportional to rho D constant L square upon M. अभी देखेंगे सीधा क्वेश्चन फटाफट कैसे होगा। आपको वायर दे देंगे, उनका मास का रेशियो दे दिया, लेंथ का रेशियो दे दिया, कर लेंगे। वायर दे देंगे, रेडियस का रेशियो दे दिया, एल का रेशियो कर लेंगे। वायर दे दिया, ए एल के हिसाब से रेशियो दे दिया, कर लेंगे। और ऐसा क्वेश्चन आप आराम से जो आपका 2024 में आ रहा उसको भी कर लेंगे। देखते हैं आगे, रेजिस्टेंस तैयार हो गया, फैक्टर ज्योमेट्री वाला हो गया। अब आ जाइए टेम्परेचर डिफरेंस। तो टेम्परेचर डिफरेंस के हिसाब से दोनों को लिख रहा हूं मैं, रेजिस्टेंस भी और स्पेसिफिक भी। कोई भी क्वेश्चन आए आराम से कर लेंगे। ध्यान रखना ये डेल्टा टी में हमेशा इनिशियल जीरो है तो टी माइनस जीरो, अगर ये टी वन है तो टी वन माइनस जीरो हो जाएगा, यहाँ पे रो टी वन हो जाएगा। ऐसे यहाँ पे T one minus zero R T one हो जाएगा। अगर टी टू पे तो टी टू माइनस जीरो तो आर टी टू हो जाएगा। आप आराम से दे सकते हो दो कांस्टेंट अल्फा और आर जीरो, जीरो डिग्री सेल्सियस पे आर जीरो और alpha temperature coefficient of resistance, no doubt जो वन अपॉन डिग्री सेल्सियस होगा। अब ये यहाँ पर कभी मतलब T one minus T two, ये टी वन माइनस जीरो तो R T one, T two minus zero तो आर टी टू। बच्चे इसमें गलती कर जाते हैं और जब गलती करोगे तो आंसर आपको जल्दी मिलेगा। अब ये जो अल्फा है ये आपको मालूम है कंडक्टर के लिए पॉजिटिव और सेमीकंडक्टर के लिए नेगेटिव। कॉम्बिनेशन रेजिस्टेंस, एक रेजिस्टेंस तैयार हो गया। रेजिस्टेंस का combination, series combination, parallel combination, अच्छी प्रैक्टिस करते हो। शॉर्ट की बात कह रहा हूं, देखिए आगे बहुत मोटी साबित होगी। आपको मालूम दो रेजिस्टेंस सीरीज हैं, सीरीज में करंट सेम, ये V is equal to I R को देखना, करंट सेम तो V is proportional to R हो गया, यानी वोल्टेज रेजिस्टेंस के रेशियो में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, या ड्रॉप हो जाएगा। लेकिन अगर बोले तो जो दो रेजिस्टेंस सीरीज में है उनमें इंडिविजुअल में जो करंट वो सेम है और जो उनका इफेक्टिव आर होगा उसमें भी करंट वही होगी। ये कई बार आपका स्मार्ट तरीका होगा काम करने का। ऐसी मान लो रेजिस्टेंस आपके पैरेलल में हो तो पैरेलल में वोल्टेज क्या होता है, PD क्या होता है, सेम, तो V is equal to I R में I R is equal to constant हो गया, V same हो गया पैरेलल में, I R is equal to constant, तो I is proportional to one upon R. दो ब्रांच आपको दिख गई पैरेलल में है, जो उनके लिए पैरेलल ब्रांच रेजिस्टेंस का रेशियो होगा उसका उल्टा रेशियो क्या हो जाएगा, उनके करंट का रेशियो हो जाएगा। सुनना ध्यान से, रेजिस्टेंस का रेशियो निकाल लिया, अगर वो थ्री बाई फोर है तो करंट फोर बाई थ्री, अगर वो वन बाई टू है तो टू बाई वन। लेकिन अब जो रेजिस्टेंस उस ब्रांच में एक एक में सीरीज में लगे हुए हैं तो जो उनके इफेक्टिव ब्रांच के सीरीज में था वो उनके इंडिविजुअल में भी क्या होगा, वही होगा। समझ रहे हो बात को? आपके पास ब्रांच के करंट का रेशियो आ गया तो इंडिविजुअल के लिए अगर पूछा जाए तो इंडिविजुअल के हिसाब से भी करंट का रेशियो वही हो जाएगा। अगर दो ब्रांच हैं, मान लो एक में टू ओम थ्री ओम, एक में फाइव ओम और मान लो सपोज नाइन ओम, अब दोनों के लिए आपने करंट का रेशियो निकाल लिया तो जो टू थ्री का सीरीज फाइव है और जो फाइव नो का कह दीजिए फोर्टीन है, इन दोनों में जो करंट का रेशियो है वो इनके इंडिविजुअल किसी में पूछा जाए उसमें करंट का रेशियो हो जाएगा। अभी देखना क्वेश्चन आएगा तो कितना फटाफट अपन चुटकी बजा के करेंगे। <clears throat> यही लिखा मैंने, इफेक्टिव में, इफेक्टिव रेजिस्टेंस में जो करंट होगी वो इंडिविजुअल में होगी। ऐसे पैरेलल में जो इफेक्टिव रेजिस्टेंस है उसका जो वोल्टेज होगा पैरेलल का, उसका एक एक इंडिविजुअल जो ब्रांच है उसमें भी वही वोल्टेज होगा, क्योंकि वो आपस में क्या है, पैरेलल में। हम इस बात का ध्यान रखते हैं पैरेलल में वोल्टेज सेम होता है, इसको ढंग से बोलें तो पैरेलल में जितनी ब्रांच हैं उनका इफेक्टिव जो रेजिस्टेंस है उसका जो वोल्टेज है वो इसके इंडिविजुअल जो ब्रांच है उनके रेजिस्टेंस का वही वोल्टेज होगा।
जैसे मान लो दो ब्रांच बी और सी है, अब दोनों ब्रांच पैरेलल में है तो B V B is equal to V C हो गया, लेकिन बी ब्रांच का जो रेजिस्टेंस है और सी ब्रांच का रेजिस्टेंस है, उनका जो इक्विवेलेंट निकालोगे इफेक्टिव, उसमें भी वोल्टेज वही होगा। अगर आपको पहले इफेक्टिव का वोल्टेज आ जाता सपोज 10 वोल्ट, तो बी का भी ब्रांच का 10 वोल्ट और सी का भी क्या 10 वोल्ट। इसको अभी हम देखेंगे, क्वेश्चन करेंगे तो इसको ध्यान से, अभी जो बोल रहा हूं साथ साथ चलना, ध्यान से सुनना। अब रेजिस्टेंस तैयार हो गया तो एक सेल आ गया जिसका काम क्या है, डिस्चार्ज होकर करंट देना। हम भी एक सेल, हम भी डिस्चार्ज हो रहे हैं। सेल का मेन काम जब तक कुछ नहीं बोले क्लोज सर्किट में, वो हमेशा डिस्चार्जिंग कंडीशन, मतलब सेल अपना काम कर रहा है, करंट दे रहा है। लेकिन हम जब सेल को लेते हैं तो उसके दो पैरामीटर थियोरेटिकल आप जानते हो, मैं सीधे ले रहा हूं, एक उसका ईएमएफ और एक इसका इंटर रेजिस्टेंस स्मॉल आर। जिस सर्किट के हिसाब से उसको करंट देना वो रेजिस्टेंस मान लो, या तो एक्सटर्नल या कहते हो लोड रेजिस्टेंस। एक बड़ा आता है सेल के दोनों टर्मिनल के across terminal potential difference TPD short में, जिसको हम वी से बता रहे हैं। अब नॉर्मली सेल डिस्चार्ज होता है तो V is equal to E minus I R, यानी कि discharging condition normal condition, cell का काम ही करंट देना है, इसलिए उसको सर्किट में लगाया है। तो यहां इन दोनों के अक्रॉस जो टीपीडी है वो ई माइनस आई आर, लेकिन कभी कभार एक से ज्यादा सेल हो और मालूम पड़ा बड़ा सेल तो करंट दे रहा है, छोटे को चार्ज कर रहा है। यूं कह दो जब भी करंट सेल के लिए पॉजिटिव से बाहर निकलेगी और नेगेटिव से एंटर करेगी, वो क्या हो रहा है, डिस्चार्ज हो रहा है। और उल्टा हो जाए, पॉजिटिव से एंटर करे और नेगेटिव से बाहर निकले तो क्या हो रहा है, चार्ज हो रहा है। और जब चार्ज होगा तो V is equal to E plus I R. ये तो क्लोज कंडीशन हो गई जो अपनों को सर्किट इसीलिए बनाया है। लेकिन कभी कभार हमने सेल को अभी ओपन सर्किट बोल रखा है, तो जब भी ओपन सर्किट होगा सीधे टीपीडी मैक्सिमम ईएमएफ के बराबर हो जाएगा, इस समय मैक्सिमम ईएमएफ के बराबर। और ओपन सर्किट करंट क्या होगी, no doubt zero. Open circuit resistance कितना, इनफाइनाइट। आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, E is equal to R plus R के हिसाब से। जब ओपन सर्किट है हमारे को मालूम है ये चीज हमारे लिए क्या है, इनफाइनाइट है, तो ई अपॉन इनफाइनाइट जीरो। लेकिन एक खास कंडीशन शॉर्ट सर्किट, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज। जब भी हम शॉर्ट सर्किट करते हैं यानी रेजिस्टेंस कुछ काम का नहीं, सिंपल वायर जीरो रेजिस्टेंस हो जाए, यानी कि सीधे यहां से इसको जोड़ दें तो करंट जो E upon R plus R था उसमें ये जीरो हो जाएगा, नीचे मिनिमम हो गया तो करंट क्या हो जाएगी, मैक्सिमम। तो टीपीडी तो हो गया जीरो और I maximum E by R. Matric very important, very important, very important. Short circuit condition में सेल के लिए टीपीडी मिनिमम जीरो होता है और current maximum E by R होता है। कई बार क्वेश्चन थियोरेटिकल आ चुका है। और ये दो कंडीशन नॉर्मल है, ये सबसे ज्यादा नॉर्मल डिस्चार्जिंग, ये कह दो एक तरह से स्पेशल ध्यान रखने से स्टार लगा रखा है। चार्जिंग, जब भी आपके पास आगे सेल आएंगे ग्रुपिंग में, कॉम्बिनेशन में, तो ये देखना होगा किसके लिए पॉजिटिव से एंटर कर रही है तो चार्जिंग, और बाहर निकल रही है तो डिस्चार्जिंग।
इधर आपके रेजिस्टेंस की ग्रुपिंग हुई, उनका अपन प्रैक्टिस करते हैं। दो आराम से दिखते हैं सीरीज में तो हमको मालूम है, अगर दो पैरेलल में तो भी हमको मालूम है, लेकिन अगर जंक्शन ज़्यादा होते हैं तो हमको देखना पड़ता है, जंक्शन पे मालूम नहीं पड़ता कि कौन किसके पैरेलल में है कि नहीं। तो जहाँ पे जंक्शन ज़्यादा हो वहाँ पे हम जंक्शन को कुछ बैटरी के पॉजिटिव से एक वोल्टेज या पोटेंशियल मान के सिंबल दे देंगे, कोई एक्स वाई जेड, कोई ए बी सी, और हम सर्किट को जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। जहाँ भी किसी रेजिस्टेंस के अक्रॉस अगर मालूम पड़ा एक्स एक्स आ गया, यानी सेम वोल्टेज सेम पोटेंशियल, यानी डेल्टा वी कितना जीरो, जहाँ वी जीरो यानी करंट फ्लो नहीं हो रही, इसका लो रेजिस्टेंस काम का नहीं है। उसको अगेन बोल सकते हो जो रेजिस्टेंस काम का नहीं है यानी वो शॉर्ट सर्किट हो गया, वहां से करंट फ्लो नहीं हो रही, वो देखता रह गया, करंट कहीं और से निकल गई। जहां पे भी आपके पास सेम जंक्शन पोटेंशियल आ जाए, उसके बीच में जो भी है, अभी यहाँ रेजिस्टेंस की बात चल रही है, आगे अपन पढ़ेंगे कैपेसिटर, वहां पे वो कैपेसिटर चार्ज नहीं होगा, वो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो जहां पे वो सेम हो गया, एक्स एक्स हो गया, वाई वाई हो गया, वन वन हो गया, जो हम नाम देंगे, नंबरिंग देंगे वन टू थ्री फोर या अल्फाबेट में एक्स वाई जेड जो देंगे, जंक्शन जितने ज्यादा होंगे, ऐसे क्वेश्चन को केवल मुस्कुराते हुए जंक्शन को नाम देंगे और अपना काम हो जाएगा, और सर्किट जो भी कैसा भी कॉम्प्लिकेट हो हम उसको आराम सॉल्व कर सकते हैं। फिर जब आपके ज़्यादा जंक्शन होते हैं तो आप जाते हो उसके लिए K C L K V L. Generally बच्चे के सी एल के वी एल अलग लगाते हैं, उसमें इक्वेशन बनती जाती है। मैं तरीका सा बताऊंगा कि एक साथ कैसे लगाएं के सी एल के वी एल और खटाक से आप क्वेश्चन कर लेंगे, लेकिन ये अपने पार्ट टू में लेंगे। अभी हम यहीं तक अपने को रोक रहे हैं। अगर इधर रेजिस्टेंस की ग्रुपिंग हो गई तो उधर सेल की ग्रुपिंग हो गई, और सेल की ग्रुपिंग के हिसाब से हम जब तक नहीं बोले हम मानेंगे हम हर सेल को मिला रहे हैं, जोड़ने का काम कर रहे हैं, यानी सब मिलकर एक साथ करंट को एक ही डायरेक्शन में देंगे। और क्या काम है सेल का? करंट को देना। इसका तो सबसे करंट क्या निकलेगी? एक तरह से बाहर निकलेगी पॉजिटिव से। लेकिन मान लो कभी किसी स्टूडेंट ने जल्दी जल्दी में एक सेल को गलत जोड़ दिया, एक सेल गलत जुड़ गया, एक से खत्म करेगा तो दो खत्म हो गए। मान लो तीन सेल थे, एक गलत जुड़ गया तो दो खत्म हो गए। मान लीजिए चार सेल थे, दो गलत जुड़ गए, चारों खत्म हो गए। मान लो छह सेल थे, दो गलत जुड़ गए तो दो दो नहीं चार, चार खत्म हो गए, दो रह गए। और मान लो हर सेल का ई एम एफ ई है, तो अगर आपसे मैं कह दूं दस सेल हैं, टेन ही नहीं हो गया, कितने गलत जुड़ गए? अगर मान लो सपोज दो गलत जुड़ गए तो दो दूनी चार कम हो गया, दस माइनस चार यानी रह गया सिक्स ई। इमेजिन करिए आपके एन सेल हैं और एम गलत जुड़ गए, एन सेल ज्यादा हैं, उसमें से कुछ सेल एम गलत जुड़ गए तो टू एम सेल कम हो जाएंगे, तो एन माइनस टू एम ये कुल मिला के नंबर होगा ई एम एफ के हिसाब से, N minus two M bracket में इंटू ई। नीचे रेजिस्टेंस तो वही चलेगा, resistance total R equivalent internal कितना है प्लस बाहर का सर्किट का रेजिस्टेंस जिसको अपन कहते हैं लोड रेजिस्टेंस या कहते हैं रेजिस्टेंस एक्सटर्नल, वो कितना है। नीचे आपका हमेशा जो डिनोमिनेटर है, नीचे की जो मंजिल है उस पर रेजिस्टेंस का सम करना है, R external plus R internal.
ऊपर आपका हो जाएगा नेट ईएमएफ, दिख जाएगा कि कहाँ पे सेल कैसे हैं। जैसे यहाँ देखो मैंने बना रखा है ऐसे, ये दो सेल गलत जुड़ गए, खत्म, एक ही रह गया ई। हर सेल का ईएमएफ ई है, इंटर आर है। यहाँ मैंने बोला छह सेल हैं, ये दो गलत जुड़ गए, दिख रहा है आपको? जुड़ने में कैसे जुड़ना चाहिए? हमेशा ऐसे जुड़ना चाहिए, लेकिन जब ये जुड़ना तो गलत हो गए। अब देखो जरा, ये दो गलत हुए तो दो इसको कैंसिल करेंगे तो आपका मतलब यहाँ पर हमारे पास ईएमएफ कितना रह जाएगा, अगर छह सेल हैं तो चार कम हो गए, दो रह जाएँगे, टू ई। ऐसे मैंने बोला एन एम गलत जुड़ गए तो टू एम कम हो गए, N S two M into E, और आर नेट तो वही एन आर, यहाँ पे थ्री आर. आ रही बात समझ है बेटा? ये नॉर्मल तरीका है, कोई दिक्कत नहीं। अब जरा देखते हैं, एक खास बात रह गई जो दिख रही मैक्सिमम पावर, ऐसा क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहा है। और जब भी एक अकेला सेल हो या सेल की ग्रुपिंग सीरीज हो कि पैरेलल हो या मिक्स ग्रुपिंग हो, मैं इतना सा बोलूंगा आपके दो पार्ट है, एक इंटरनल पार्ट और एक पार्ट एक्सटर्नल। आप दोनों का अलग अलग ले चलो। इंटरनल मतलब सेल ग्रुपिंग से क्या चल रहा है, नेट ईएमएफ में ऐसी कोई बात आई क्या कि कोई गलत सेल जुड़ गए और उसके बाद वो सीरीज है कि पैरेलल है कि मिक्स ग्रुपिंग है, आप निकाल लो नेट इक्विवेलेंट ईएमएफ कितना है, नंबर वन। ये हो गया इंटरनल पार्ट, रेजिस्टेंस सीधा जुड़ जाएगा अगर सीरीज है, पैरेलल है तो उसके हिसाब से कर लीजिए, और मिक्स ग्रुपिंग तो उसके हिसाब से कर लीजिए। मिक्स ग्रुपिंग में इसका पूरा सीरीज, इसका पूरा सीरीज, इसका पूरा सीरीज आपस में क्या पैरेलल निकाल लेंगे। और अगर मैं आपसे बोलूं इसके बाद आउटर सर्किट में एक रेजिस्टेंस हो या यहां भी कॉम्बिनेशन हो सीरीज पैरेलल का, उनका भी इफेक्ट निकाल लेंगे। इनको हमेशा मान लेंगे सेल के दो टर्मिनल, मान लीजिए ए और बी या एक्स और वाई। एक्स और वाई के बीच में इंटरनल तैयार हो गया और एक्स और वाई के बीच में बाहर से क्या हो गया तैयार, एक्सटर्नल। वो सीरीज कॉम्बिनेशन आपने तैयार कर लिया। मतलब अपन ओवरऑल कह रहे हैं क्वेश्चन इतने एक साथ नहीं आएँगे, हम जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उनको कैसे कर सकते हैं ये समझना था। तो आर एल के जगह वो आर इफेक्टिव क्या होगा वो हम निकाल लेंगे। फिर आपसे पूछा जाए अकेले सेल का हो, सीरीज ग्रुपिंग हो, पैरेलल ग्रुपिंग हो, मिक्स ग्रुपिंग हो, और आपसे पूछा जाए ये सेल अकेला या सेल सिस्टम आउटर रेजिस्टेंस यानी आर इफेक्टिव को अकेला होता आर एल को मैक्सिमम पावर दे तो उसकी कंडीशन क्या होती है। तो ये कंडीशन लिखने पर छोटी है लेकिन एरो भी इंपॉर्टेंट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट मसाला। जितना भी एक्सटर्नल है अकेला अकेला है आर एल इक्वल टू अकेला आर इन, और अगर यहाँ ग्रुपिंग है तो जो भी इफेक्टिव आर है वो आर इक्विवेलेंट इफेक्टिव के बराबर, that is maximum power across R L और आर जो भी पूरा सिस्टम एक्सटर्नल है उसका इफेक्टिव रेजिस्टेंस। अब हम देखते हैं कैसे क्वेश्चन है। ये मैंने ग्लांस रिवीजन किया है जो मेरा फर्ज था। अब मैंने जो आपसे कहा था वहां पर मैं आपके लिए टाइम कैसे सेव होगा जरा देखिएगा, और कई जगह जहां मैथमेटिक्स ज़्यादा होती है वहां पे मैं टाइम कैसे सेव करना है उसको भी समझना है ताकि हमारा रफ स्पेस भी कम से कम लगे। देखते क्वेश्चन, Three copper wires with length cross section area, ठीक है साहब, दिमाग में आ गया R is proportional to L upon A. अब दिख रहा है एल ए, एक में टू एल ए बाई टू तो ऊपर चला गया फोर एल ए, और एक में एल बाई टू और नीचे टू ए तो यानी हो गया फोर ए, यानी कि सबसे अधिक रेजिस्टेंस इसका हो गया और सबसे कम इसका हो गया, ये मिनिमम और ये मैक्सिमम, या फोर ऊपर मल्टीपल ये नीचे। तो आप देख सकते हो किसके लिए क्या है, जिसका क्रॉस सेक्शन टू ए है उसके मिनिमम की बात कर रहे हैं, हर बार मिनिमम की बात कर रहे हैं, इसका मतलब ये जवाब हो जाना चाहिए। Next, masses three wire ratio one two three और लेंथ रेशियो थ्री टू वन। जैसे बोला एक ही मटेरियल के आपको ध्यान आ गया, अभी मैंने बताया था आर इज प्रोपोर्शनल टू, ध्यान करिए, अगर आपको ध्यान नहीं आ रहा तो ये देखिए, ये रहा R is proportional L square upon M. आया काम जरा, एल का रेशियो, एल का रेशियो बाद वाला है तो थ्री का स्क्वायर नाइन फोर वन और एम का रेशियो वन टू और थ्री, ये नाइन, ये टू, ये वन बाई थ्री, ये ट्वेंटी सेवन, तीन दूनी छः और एक, ये रेशियो। इसलिए कहा था। और ऐसा ही क्वेश्चन आपका लगभग 2024 में इंतजार कर रहा है, वहाँ पर उनको बनाना नहीं है, इसलिए वो रिलेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Next, an insulating pipe of cross section A contains electrolyte which has two types of ions. आ गया दिमाग में, एक negative ion minus E, positive ion two E. एक PD अप्लाई कर दिया पाइप के लिए, resulting drifting two types of ion. Negative ion का वी है, ये ध्यान से रखना, और पॉजिटिव का वी बाई फोर है। Both have same number per unit volume, यानी स्मॉल एन सबका बराबर है। The current flowing through the pipe is, बस केवल अपने को ये जगह बहुत ज़्यादा ले ली इसमें लिखने में, यहाँ से स्टार्ट कर देते हैं। I is equal to I negative ion plus I positive ion. हमारा बेसिक फॉर्मूला है N E A V D, N E A V D, बस ढंग से रख दें। ए कॉमन एन कॉमन, तो एन ई ए में ए कॉमन अंदर रह गया, इसका ई और इसका वी, और दूसरे वाले का एक तरह से टू ई और वी बाई फोर, यानी मेरा जवाब हो गया N A E V one plus one by two, यानी कि ये हो गया three by two N E A V, मतलब थ्री बाई टू आना चाहिए बस। ये मल्टीपल देख सकते हो आप। मैं ऐसे ही बोलता यहाँ पे ये two into one by four होता तो वन बाई टू, और यहाँ पे one, one plus one by two, three by two.
टाइम सेव कैसे कर सकते हैं आप, जब ऐसे कॉपी भी करोगे और जल्दी हो जाएगा। नेक्स्ट, a battery of resistance internal 4 ohm is connected, ठीक है, दिखा, to the network resistance shown in the order, ठीक है, एज शोन पहले यहाँ आ जाओ, आ गया साहब, जैसे आ गया दिख रहा है यार कोई व्हीटस्टोन ब्रिज दिख रहा है, ये ये दिखा मेरे को कितना, ये दिख रहा है यहाँ पे टू आर फोर आर और यहाँ दिख रहा है मेरे पास आर टू आर, तो ये अगर P upon Q R upon S balance हो गया, इसका मतलब रेजिस्टेंस काम का नहीं रहा। रेजिस्टेंस काम का नहीं रहा तो आपसे पूछा है कि अब रेजिस्टेंस तो काम का नहीं, इफेक्टिव कितना हो गया, ये मेरे पास हो गया सिक्स आर और ये मेरे पास हो गया थ्री आर, छः तीन अट्ठारह बट्टा नौ यानी कि टू आर, यानी पूरे का इफेक्टिव रेजिस्टेंस हो गया टू आर। ये सेल के लिए आर इफेक्टिव एक्सटर्नल कितना बना टू आर और खुद का इंटरनल कितना है फोर ओम। आपसे पूछा है मैक्सिमम पावर, अभी आपसे बोला था इसका आर इफेक्टिव जब ये ब्रिज बैलेंस हो गया, कैंसिल हो गया, वापस देखना ब्रिज बैलेंस है तो ये तीनों सिक्स आर और ये तीनों थ्री आर, सिक्स आर और थ्री आर पैरेलल में, खटाक से बोलो छः तीन अट्ठारह बटा नौ यानी टू आर. ये आपको आना चाहिए, ये नहीं कि one by six R plus one by three R is equal to one upon R effective लिख रहे हैं, ऐसा नहीं। अब ये टू आर आ गया और इंटरनल कितना है फोर ओम, ये मैं सब लिख रहा हूँ। मैक्सिमम पावर की बात कर ली, खटाक से आपने बोला R effective external is equal to R internal यानी आर बराबर टू ओम। केवल छोटा सा रिलेशन, जो भी आर इफेक्टिव एक्सटर्नल है should be equal to R internal, अगर आपको मैक्सिमम पावर इस आउटर सर्किट के लिए चाहिए गिवन सेल के द्वारा। अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट, आते रहे ऐसे क्वेश्चन। बस इस क्वेश्चन के अंदर कई बच्चों को इसको सॉल्व करने में टाइम लग जाता है इसको, तो मैं यहाँ पे एक तरीका बता रहा हूँ, कोई भी जो चीज़ पैरेलल हो, सपोज आपको आ गया कि two by three ohm parallel to five by four ohm आपको निकालना है, तो आपने one upon R one plus one upon R two करो, सीधे ऊपर तो मल्टीप्लाई करो, नीचे क्रॉस मल्टीप्लाई को जोड़ दो बस, और ओम तो आना ही है, दो पाँच दस, दो चौक आठ और तीन पाँच पंद्रह, आठ और पंद्रह तेईस, ये आपका जवाब हो गया। ऐसे मेरे यहाँ पे था सिक्स और थ्री पैरेलल में, तो इसको ऐसे लिख दो, आर तो आना ही है, तो ऊपर छः तीन अट्ठारह, नीचे छः कम छः और तीन नौ, यानी कि दो। आगे और प्रैक्टिस कराऊँगा आपको जब कैपेसिटर होगा, बस केवल आपको न्यूमेरिकल डेटा जो मल्टीपल है उसको क्या देखना है। जब भी पैरेलल में रेजिस्टेंस हो, ऊपर जो आपका न्यूमरेटर दोनों का उसको मल्टीप्लाई करो और नीचे क्रॉस मल्टीप्लाई का सम कर दो। जब कैपेसिटर सीरीज में हो तो वहां भी one upon C one plus one upon C two capacitor के अंदर, तो वहां भी ऊपर जो मल्टीपल है उसे आप सीधे मल्टीप्लाई कर दो, नीचे क्रॉस मल्टीप्लाई का सम कर दो, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। चलिए देखते हैं, अभी आगे प्रैक्टिस आएगी और देख लेंगे।
N identical cells are joined in series with its two cells A and B in the loop with reverse polarities. यानी हम समझ में आ गया कि हमारा टॉपिक क्या चल रहा है। एन सेल है, दो खत्म हो गए, दो गलत जुड़ गए तो चार खत्म हो गए भाई, एन माइनस फोर रह गया। और अगर चार ही सेल होंगे तो खत्म हो जाएगा सब कुछ, इसलिए इसने लिख दिया N is more than four. चलिए नेट ईएमएफ आपके पास हो गया और रेजिस्टेंस हो गया आपका आर इंटरनल एन आर। अब आपसे बोला है PD across cell A और बी, अब ये दोनों गलत जुड़ गए, इसका मतलब ये चार्ज हो रहे होंगे। अब आप ये बोल सकते हो जब चार्ज कोई भी सेल हो रहा हो, ए का टीपीडी बोलो या बी का बोलो, दोनों आइडेंटिकल है, क्या होगा ई प्लस आई आर. बस पेन चलने दो। अब ई प्लस आई कितना, आई आपका हो गया net EMF N minus four into E upon N R, ये करंट हो गई इंटू आर, आर से आर कैंसिल हो गया, E plus N minus four E upon N. यहाँ पे आप कह सकते हो एन ई, इधर खोल दिया N E minus four upon N. अच्छा जी, और आगे बढ़ाए तो two N E minus four upon N. अब किस फॉर्म में, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। अब जरा देखें, टू ई बाहर निकाल लें, टू ई बाहर निकाला और इधर इसको लिखा, टू ई बाहर निकाल के तो ये हो गया वन, एन से एन गया और ये हो गया टू बाई एन, अंदर टू बाई एन आ रहा है, ध्यान से, सावधानी से। Across a metallic conductor of non-uniform cross section, a constant potential difference. मैंने शुरू में कहा था अगर नॉन यूनिफॉर्म है सपोज कुछ भी, तो ये सब आपके जितने भी टुकड़े हैं, ये रेजिस्टेंस जितने भी आप अलग अलग क्रॉस सेक्शन ले रहे हो, ये सब सीरीज में है। और जब ये सीरीज फैशन में है तो सीरीज में करंट क्या होती है, सेम, यानी सब में करंट क्या होगी, कांस्टेंट होगी, सेम होगी। तो ये तो मेरा जवाब हो गया। अब मुझे मालूम है अगर ये question A B C D form में होता, अभी तो वन टू थ्री फोर एक ही आपका आंसर है, तो मेरा आंसर तो हो गया नो डाउट करंट, कौन सा कांस्टेंट है। लेकिन अब इसको अगर ऐसे देखें, J is equal to I upon A और J is equal to sigma E और V D is equal to mu E, और म्यू डिपेंड करता है केवल टेम्परेचर पर और मटेरियल पर, इसलिए यहाँ पे म्यू कांस्टेंट है। अब आप कह सकते हो एक तरह से इस जगह से V D is proportional to E, E is proportional to J और J is proportional to one upon A, क्योंकि आई कांस्टेंट है। अब क्रॉस सेक्शन में जहाँ पे ए कम होगा वहाँ जे ज़्यादा होगा, वहाँ ई ज़्यादा होगा, वी डी ज़्यादा होगा। अगर ये क्वेश्चन आपका A B C D form में होता और लिख के दिया जाता तो आप देख सकते हो कि इसमें कौन सी चीज़ क्या हो रही। फिलहाल नो डाउट करंट तो क्या है, कांस्टेंट है। Next, in the given figure the ratio of current 8 ohm and 3 ohm will be. अब देखिए सबसे पहले यहाँ पे अगेन ब्रिज, ये हो गया आपका फोर वन इस टू टू और ये भी हो गया आपका वन इस टू टू। कैसे ही बोलो इसका मतलब ब्रिज बैलेंस है, रेजिस्टेंस काम का नहीं है। अब जो भी करंट आ रही है, सपोज यहाँ पे आई वन और यहाँ पे आई टू, आपसे बोला आई वन आई टू क्या होगी करंट यहाँ पर, ये दोनों ब्रांच 4 ओम और 8 ओम, 4 ओम 8 ओम, ये सीरीज 3 ओम 6 ओम सीरीज, क्योंकि 5 ओम काम का नहीं है ब्रिज बैलेंस इसलिए। तो दोनों यहाँ पे ब्रांच पैरेलल में है, तो पैरेलल में रेजिस्टेंस का रेशियो क्या बना, ऊपर है 12 और नीचे कितना 9, तो करंट का रेशियो क्या हो जाएगा जाने उल्टा 9/12। रेजिस्टेंस का रेशियो है 12/9, तो करंट का रेशियो होगा 9/12, यानी कि एक से तीन बटा चार। अब जो करंट यहाँ पे इस ब्रांच में जा रही है 4 ओम में भी वही है, 8 ओम में भी वही है। तो आपसे एट अपॉन थ्री पूछते रेजिस्टेंस के हिसाब से कि 8 ओम 3 ओम में करंट का रेशियो क्या होगा, 4 ओम 6 ओम में क्या होगा, या 8 6 में क्या होगा, या 4 3 में क्या होगा, सबका जवाब सेम होगा क्या, जब तक ऊपर की ब्रांच के किसी एलिमेंट को नीचे की ब्रांच के एलिमेंट से लिया है। समझना बाद में, मैं इस ब्रांच का इससे पूछूँ तो भी रेशियो थ्री टू फोर, मैं 8 3 पूछूँ तो भी थ्री टू फोर, मैं 4 6 पूछूँ तो भी थ्री टू फोर, मैं 4 3 पूछूँ तो भी थ्री टू फोर, मैं 8 6 पूछूँ तो भी थ्री टू फोर, क्योंकि जो यहाँ पे करंट है वो जो इनके इफेक्टिव में होगी वो इनके इंडिविजुअल में होगी, तो करंट रेशियो भी आपका हमेशा वही रहेगा। ये बात मैंने शुरू में आपसे की थी, इसलिए ये इंपॉर्टेंट। ये क्वेश्चन में मैंने पहले से सॉल्व कर रखा है कि मैथमेटिक्स वाला पार्ट है, आपको देखते याद आ रहा होगा क्योंकि इस पर पढ़ने का मतलब आपको लग जाएगा इनफाइनाइट लैडर है, इसका तो पहले इफेक्टिव निकालना होगा। तो सबसे पहले आपकी प्रैक्टिस कि कहाँ से हो रहा है रिपीटेशन, तो मुझे मालूम है कि अगर यहाँ मैं एक्स मानता हूँ सबका इफेक्टिव, तो यहाँ से वापस हो रहा है रिपीटेशन, तो ये भी क्या हो जाएगा एक्स। इस सर्किट को निकाल के मैंने यहाँ रख दिया। मुझसे क्या पूछते हो अलग बात है, सबसे पहले मुझे मालूम है इसका इफेक्टिव आर तो निकालना ही है, ताकि सेल को मालूम पड़ जाए कि यहाँ पे इफेक्टिव कितना है। अगर एक्स इफेक्टिव आ जाएगा तो मेरा सर्किट यहाँ पर ये वैल्यू मालूम होगा, ये वैल्यू मालूम हो जाएगी। जरा देखें, मैंने यहाँ से सर्किट को बोला ये दोनों पैरेलल में है, तो two x upon two plus x, ये इसका आया 1 के सीरीज में plus one is equal to x. Cross multiply किया सॉल्व करने के लिए, आराम से खोला इसको, खोल रहे हैं इसको तो x square plus two x minus two minus x, इधर से टू एक्स टू एक्स चला गया, और इक्वेशन बनी, आपको मालूम फैक्टर्स करना आया, minus two x plus x minus two, कुल मिलाकर फाइनल सॉल्व हुआ x minus two x plus one, दो फैक्टर बन गए। एक्स कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, एक्स हमेशा क्या होगा, पॉजिटिव, यानी कुल मिलाकर इसका टू ओम आ गया। इतना करने के बाद ये रेजिस्टेंस भी मेरा क्या हो गया, टू एम हो गया। अब अगर दोनों टू टू हो गए, अब आप बोलोगे <clears throat> जो ये टू टू हो गए पैरेलल में, टू टू का one, one plus one two ohm जो आया यहाँ पर, ठीक है, यहाँ से one plus one two, two और एक्स कितना था टू, इसका मतलब यहाँ से सीधा आपके पास आ गया। <clears throat> अगर मैं पूछूँ क्या पूछ रहा हूँ, मेरे से पूछ रहे हैं the current that passes through two ohm resistance near to battery, यानी कि ये जो रेजिस्टेंस है टू ओम, इसमें करंट कितनी होगी। तो पहले आप देख लीजिए करंट कितनी आई, रेजिस्टेंस कितना हो गया, टू टू का वन, वन प्लस वन टू, इसका मतलब मेरा यहाँ पर सिक्स अपॉन टू करंट हो गई थ्री एम्पियर। आ रही बात समझ में? करंट हो गई three ampere, three ampere current आई। वापस देखना, ये यहाँ पे कितना टू टू का one, one plus one two, resistance कितना हो गया टू ओम, ये तो अपन एज्यूम किया था, तो सिक्स अपॉन टू करंट हो गई three ampere, three ampere current आ रही है, यहाँ पे थ्री के हिसाब से ड्रॉप हो गया, कितने का, थ्री वोल्ट का, आई इंटू आर के हिसाब से। रिमेनिंग क्या रहेगा, six minus three, three, three upon two, one point five ampere current. ये आपके मुंह जवानी चलना चाहिए। वापस देखना, टू टू का वन हो गया, वन प्लस वन टू हो गया, सिक्स अपॉन टू करंट हो गई थ्री एम्पियर, थ्री एम्पियर करंट यहाँ पे आई इंटू आर के हिसाब से यहाँ थ्री वोल्ट का ड्रॉप हो गया, थ्री वोल्ट प्लस यहाँ का इज इक्वल टू सिक्स है, तो सिक्स प्लस थ्री गया तो यहाँ पे थ्री वोल्ट और थ्री अपॉन टू, तो करंट की वैल्यू टू में कितनी हो गई, वन पॉइंट फाइव एम्पियर। कुछ भी पूछा जाए आगे आप निकाल सकते हो। ये जो आपका V is equal to I R चलता है, ये फॉर्मूला घूमता रहता है, जैसा पूछा जाए वैसा करते रहो। जब भी आपके पास करंट आ जाए किसी भी रेजिस्टेंस में करंट आई इंटू आर कितना ड्रॉप हो गया, बाकी रिमेनिंग क्या होगा वो मिल जाएगा, आप उसके लिए करंट निकाल सकते हो। In the circuit shown in figure, reading of voltmeters V1 when only key 1 is closed. Okay, इसको क्लोज किया, ठीक है, कर लेते हैं पहले खटाखट। मालूम है अपने पास यहाँ रीडिंग दिख रही वी की, उसी को कंपेयर करा रहे होंगे, दिख रहा है इसलिए। सबसे पहले के वन के हिसाब से करंट कितनी हुई, ये कुछ काम का नहीं, पंद्रह बीस E by twenty current, current होगी I one E by twenty, तो वी वन हो जाएगा I into I one into fifteen के साथ E by twenty into fifteen, three by four E.
रीडिंग आ गई। आई टू बोले जरा, अब क्या कर दिया, के वन हटा के के टू क्लोज कर दिया, तो ये दोनों सीरीज में हो गए thirty plus five thirty five, तो करंट कितनी हो गई E by thirty five. Reading V two क्या हो जाएगा, वी टू का मतलब आपके लिए क्या बन गया इस समय थर्टी ओम के लिए, तो आई इंटू थर्टी कर दीजिए, आई टू इंटू थर्टी करा तो E by thirty five into thirty, ये हो गया आपका six by seven E. Six by seven को लगभग कह सकते हो सात सात रोटी छप्पन, सात पंच, लगभग पॉइंट एट फाइव ई, और ये हो गया पॉइंट सेवन फाइव ई। तो वी टू ज़्यादा हो रहा है अभी। देखिए ज़रा तीसरा केस आई थ्री क्या होता है। तीसरे केस में दोनों को क्लोज कर दिया, दोनों क्लोज कर दिया, नो डाउट ये दोनों पैरेलल में हो गए, पंद्रह तीस, पंद्रह इंटू तीस अपॉन पंद्रह प्लस तीस, फोर फिफ्टी अपॉन फोर्टी फाइव, यानी टेन ओम, टेन ओम और फाइव, फिफ्टीन ओम। तो करंट कितनी हो गई ई बाई फिफ्टीन। साथ साथ चलना, वी थ्री क्या हो जाएगा इस समय, वी थ्री हो जाएगा, इन दोनों का इफेक्टिव कितना था टेन, तो E by fifteen current into ten, two by three E, यानी कि पॉइंट सिक्स सेवन ई। आप देख सकते हैं वी वन में आ रहा है पॉइंट सेवन फाइव ई, वी टू में आ रहा है लगभग पॉइंट एट फाइव ई और वी थ्री में आ रहा है पॉइंट सिक्स सेवन ई। तो वी टू और वी थ्री को देख सकते हैं, ये हमारा हुआ मैक्सिमम, ये हुआ हमारा मिनिमम। वी टू की वैल्यू वी वन से ज़्यादा, ओके, और वी वन की वैल्यू वी थ्री से ज़्यादा, ये तो गलत हो गया। वी टू की वैल्यू वी वन से ज़्यादा, वी थ्री ये सही लग रहा है, वी थ्री वी वन से ज़्यादा गलत, वी वन वी टू से ज़्यादा गलत। तो वापस इसको देखने का तरीका क्या है, क्वेश्चन अच्छा हर तरीके आपकी प्रैक्टिस करा रहा है। जब मैंने वापस देख रहा हूँ के वन को क्लोज किया तो के टू खुला हुआ है, तो रेजिस्टेंस कल फिफ्टीन और फाइव सीरीज में हो गए, तो आप बोलोगे ई बाई ट्वेंटी करंट हो गई। अब यहाँ पर आपका जो फिफ्टीन ओम पर PD है वही वी मेजर कर रहा है, तो आई इंटू फिफ्टीन कर दीजिए, आई कितना E by twenty two fifteen, three by four E. Second case में के टू को क्लोज किया, खत्म, इसको ओपन कर दिया, तो अब आपका थर्टी और फाइव दोनों सीरीज में हो गए। रेजिस्टेंस के हिसाब से करंट क्या हो गया ई अपॉन थर्टी फाइव, ये रेजिस्टेंस के हिसाब से करंट आ गई। ये करंट के हिसाब से यहाँ पर एक करंट जारी है आई इंटू थर्टी, यहाँ का जो वोल्टेज होगा उसको वी पड़ेगा, तो V two is equal to E by thirty five into thirty, five six जा फाइव सेवन जा सिक्स बाई सेवन ई, लगभग पॉइंट एट फाइव ई। जब दोनों क्लोज कर दिया, दो लाइन वापस पैरेलल में आ गई। इस समय फिफ्टीन थर्टी का R one R two upon R one R two करोगे तो fifty into thirty, four fifty upon दोनों को ऐड करो फोर्टी फाइव, बिंदी गई, यानी कि टेन, टेन और फाइव क्या हो गया सीरीज में, रेजिस्टेंस कितना हो गया फिफ्टीन ओम, करंट कितना ई अपॉन फिफ्टीन। अब यहाँ जो रीडिंग होगी दोनों पैरेलल में है, तो जो इनके इफेक्टिव पर होगा वही वोल्टेज फिफ्टीन पर वो भी होगा, थर्टी पे भी होगा, और वही पड़ेगा कौन इस समय थर्ड केस में वोल्ट मीटर। तो आप बोलोगे वी थ्री क्या हो जाएगा, करंट कितनी है ई बाई फिफ्टीन, इफेक्टिव क्या था, इफेक्टिव टेन था, इंटू टेन, फाइव से काटा टू बाई थ्री ई।
कंपेयर कर सकते हैं चारों ऑप्शन को देखते, दिख रहा है हमारा कि वी टू सबसे ज़्यादा होना चाहिए और वो वी वन ज़्यादा, वी वन वी थ्री ज़्यादा, वी टू वी वन ज़्यादा और वी वन वी थ्री ज़्यादा। अच्छा क्वेश्चन, मैं important. A B C are volt meters और रेजिस्टेंस आर 1.5 आर और थ्री आर। जब भी पैरेलल दिख जाए खटाक से तैयार कर लो। अगेन वही पंद्रह तीन पैंतालीस वाला दिख रहा है यहाँ पर, इसका मतलब ये वापस हो गया आर, इन दोनों का पैरेलल, बी और सी का पैरेलल इफेक्टिव क्या हो गया, आर हो गया। अरे ऐसे भी कर सकते हो, one point five into three upon one point five plus three, यानी आप समझ में आ गया होगा क्या हो रहा है, four point five point four point five one. क्या बोल रहा है, some potential difference applied between X and Y, okay apply कर दिया। The volt meter readings V A V B V C. अब आप देख रहे हो जो भी करंट यहाँ पे आ रही है, सपोज आई, इनके इफेक्टिव में आर है तो वो भी आई होगी, और जो इसका वोल्ट मीटर होगा इफेक्टिव होगा इसका भी होगा, इसका भी होगा। तो पहली बात तो हो गई कि वी ए की वैल्यू बी और सी का जो पैरेलल इफेक्टिव वो वन है, ये भी आर ये भी आर, तो इसके बराबर होगा। लेकिन दोनों पैरेलल में है तो V B is equal to क्या होगा, वी सी होगा। इसका मतलब तीनों बराबर हो जाएँगे। जो बात मैंने बोली थी वह काम आ गई। वापस देखना, बी और सी का इफेक्टिव आर है, यहाँ भी आर है, इसका मतलब इनके पैरेलल इफेक्टिव की करंट वही होगी जो इसकी है, यानी कि यहाँ का PD वही होगा जो कि इसका, यानी कि VBC voltage value VA के बराबर। लेकिन जो पैरेलल में वोल्टेज वो इंडिविजुअल के लिए वही होगा, तो VB is equal to VC equal to VA, तीनों reading same. Two cells are connected opposite, ठीक है भाई। Cell E one is eight volt, देखें डायग्राम जो है और ढंग से लिखें, eight volt, resistance two ohm, cell two volt, resistance four ohm. ठीक है, आपको मालूम है दोनों ऑपोजिट फैशन में हैं, बड़ा कौन है ये, तो नेट ईएमएफ कितना हो गया E one minus E two, मैं ऐसे लिख रहा हूँ बोलने में, एट माइनस टू यानी कि सिक्स वोल्ट। रेजिस्टेंस कितना है सिक्स, करंट हो गई six upon six, one ampere. अब ये सेल की क्या सेल पे पूछा है ई टू, ई टू मतलब ये क्या होगा इस समय नो डाउट चार्ज होगा, और चार्ज का मतलब TPD E plus I R. What is E? E two का टू प्लस आई कितना वन, आर कितना फोर, यानी कि सिक्स वोल्ट। तो बच्चों <clears throat> यहाँ पे हम ख़त्म करते विराम देते हैं इस खेल को, और आज का गुरु मंत्र, हमारी बॉडी कंडक्टर है तो हमेशा हमारी बॉडी में करंट दौड़ता रहना चाहिए और इसके लिए हमें नदी के बहते हुए पानी की तरह न कभी हम थकेंगे, न कभी हम थमेंगे, न कभी हम रुकेंगे और न कभी हटेंगे, बस आगे बढ़ते रहेंगे। इस कमिटमेंट के साथ चलना है। All the best, keep smiling.